दोस्तों, अगर आप भी Sachin तेंदुलकर को क्रिकेट का भगवान मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, मुंबई और पंजाब के बीच खेले गए दिल दहला देने वाले मुकाबले में hardik pandya ने अंतिम ओवरों में इतनी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके दिखाया, जिसे देखकर तो क्रिकेट के भगवान Sachin तेंदुलकर भी उनके मुरीद हो गए। और मुकाबले के बाद उनकी प्रशंसा करते हुए अपने बयान में उन्होंने कुछ ऐसा कह डाला जिसको सुनकर तो शायद आपके भी होश उड़ जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं आपको Sachin तेंदुलकर के इस बयान के बारे में, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, hardik pandya और kunal pandya में से कौन बेहतरीन ऑलराउंडर खिलाड़ी है? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, पंजाब और मुंबई के बीच खेले गए रोंगटे खड़े कर देने वाले मुकाबले में मुंबई इंडियंस और पंजाब किंग्स के खिलाड़ियों के द्वारा इतना जबरदस्त खेल का प्रदर्शन देखने को मिला, जिसके बाद तो अब आईपीएल का रोमांच और भी ज्यादा बढ़ गया है। बता दें, पहले मुंबई की टीम ने इस मुकाबले में जबरदस्त गेंदबाजी करते हुए पंजाब की टीम को 136 रनों के मामूली से स्कोर पर आउट करने में कामयाब रही, लेकिन मुंबई इंडियंस के लिए ये 136 रनों का आसान सा लक्ष्य इतना आसान नहीं था जितना उन्हें नजर आ रहा था, क्योंकि पंजाब की ओर से भी हमें बड़ी जबरदस्त गेंदबाजी का प्रदर्शन देखने को मिला। पंजाब के गेंदबाज इस मुकाबले को अंत के ओवर तक ले जाने में कामयाब रहे। जब मुंबई इंडियंस की टीम को आखिरी दो ओवर में 16 रनों की दरकार थी, तब hardik pandya ने ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए 18वें ओवर में ही चौकों और छक्कों की बौछार करते हुए मुंबई इंडियंस की टीम को एक बेहद ही धमाकेदार जीत हासिल करा दी। दोस्तों, hardik pandya की इस ताबड़तोड़ अंदाज वाली बल्लेबाजी को देखकर क्रिकेट के भगवान Sachin तेंदुलकर भी उनके मुरीद हो गए और hardik pandya की जमकर प्रशंसा करते हुए उन्होंने अपने बयान में कुछ ऐसा कह डाला जिसको सुनकर शायद आपके भी होश उड़ जाएंगे। दोस्तों, बता दें, Sachin तेंदुलकर ने अपने बयान में कहा है कि मुंबई इंडियंस और पंजाब के बीच जब भी कोई मुकाबला खेला जाता है तो वो हमेशा ही इतना ज्यादा रोमांचक होता है, जिसे देखकर तो सभी दर्शकों के साथ साथ हमारे भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि दोनों ही टीमों में एक से बढ़कर एक शानदार खिलाड़ी मौजूद हैं। जहां पंजाब की टीम में केएल राहुल, क्रिस गेल और मोहम्मद शमी जैसे धुआंधार खिलाड़ी मौजूद हैं, वहीं मुंबई इंडियंस यानी कि हमारी टीम में भी रोहित शर्मा, hardik pandya और जसप्रीत बुमराह जैसे जबरदस्त खिलाड़ी मौजूद हैं। इसलिए इन दोनों ही टीमों के बीच में हमेशा हमें कांटे की टक्कर देखने को मिलती है। इस मुकाबले में दोनों ही टीम के गेंदबाजों ने जबरदस्त गेंदबाजी का प्रदर्शन करते हुए सभी का दिल जीता, लेकिन उनका दिल जिसने जीता है वो है hardik pandya, जिन्होंने इतनी आक्रामक और शानदार अंदाज में बल्लेबाजी की जिसे देखकर तो वो भी उनके मुरीद हो चुके हैं। hardik pandya ने आक्रामक बल्लेबाजी करते हुए किसी भी टीम की धज्जियां उड़ाने की क्षमता रखते हैं। वो ऐसा पहले भी कई बार करके दिखा चुके हैं और इस बार भी उन्होंने करके दिखाया है, लेकिन इस बार जो उन्होंने करके दिखाया है वो कुछ ज्यादा ही खास और अनोखा है, क्योंकि पिछले कई लंबे समय से hardik pandya बेहद खराब प्रदर्शन से गुजर रहे थे, इसलिए उनके लिए ये पारी काफी ज्यादा अहम थी, क्योंकि जबरदस्त पारी के बाद hardik pandya का मनोबल काफी ज्यादा बढ़ गया होगा, जो कि मुंबई इंडियंस के साथ साथ भारतीय टीम के लिए भी काफी ज्यादा अहम है। उन्हें पूरी उम्मीद है कि hardik pandya भविष्य में भी ऐसे ही जबरदस्त पारी खेलते हुए मुंबई इंडियंस के साथ साथ भारतीय टीम को भी ऐसी ही जीत हासिल कराने में कामयाब रहेंगे। लेकिन दोस्तों, आप सभी Sachin तेंदुलकर के इस जबरदस्त बयान के साथ साथ hardik pandya की विस्फोटक पारी को 10 में से कितने अंक देना चाहोगे, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।